हेलो फ्रेंड्स, मैं दानियाल स्वागत करता हूं आपका kidocoder में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ इंटरनेट कनेक्टिविटी। इंटरनेट को हम कनेक्ट किस किस टाइप से इंटरनेट को हम कनेक्ट कर सकते हैं और कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं, इसके बारे में आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। इंटरनेट कनेक्टिविटी में जो पहला टाइप है हमारे पास वो है हमारा Dail-Up Connection. तो देखते हैं Dail-Up Connection क्या होता है। A Dail-Up connection is established between your computer and internet service provider using modem. जो Dail-Up Connection होता है वो आपके यूजर जो है, यूजर और जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के बीच में कनेक्शन बनता है, किसके माध्यम से? मॉडेम के माध्यम से बनता है। जिसमें क्या होता है कि आप डायल अप कोई नंबर होता है, वो नंबर डायल करके आप टेम्पोररी इंटरनेट को एक्सेस करते हैं और फिर जब आप बंद करते हैं तो Internet Connection आपका क्या होता है, खत्म हो जाता है। तो ऐसे सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, Dail-Up Connection बोलते हैं। It is temporary connection, यह हमारा टेम्पोररी कनेक्शन होता है। जब आपको जरूरत है तब आप कनेक्ट करके इंटरनेट यूज करेंगे, बाकी टाइम फिर आपका वो बंद रहेगा। Dail-Up connection is not preferred these day because this type of connection is very slow. इसका जो कनेक्शन है, इंटरनेट स्पीड है, वो बहुत स्लो होता है, जिसके वजह से आप ये यूज नहीं होता, इस्तेमाल नहीं करते हैं। स्लो स्पीड होता है, लगभग इसका छप्पन के बी पर सेकेंड के का स्पीड होता है। ये जैसे मान लीजिए ये आपका कंप्यूटर है और ये इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर इंटरनेट है, इसके बीच में आप मोडेम के माध्यम से क्या करते हैं, डेटा को मतलब इंटरनेट को एक्सेस करते हैं। अगला टाइप है हमारे पास broadband. अब broadband जो वो दो वर्ड से मिलके बना होता है, एक होता है ब्रॉड, दूसरा होता है बैंड। ब्रॉड का मतलब होता है लार्ज अमाउंट और बैंड का मतलब होता है बैंडविड्थ। बैंडविड्थ मीन्स कि डेटा जो आपका ट्रांसफर हो रहा है टाइम के रिस्पेक्ट में वो कितना हो रहा है, इसी को हम क्या बोलते हैं, बैंडविड्थ बोलते हैं। Broadband refers to high speed internet access that is faster than traditional dial up access. ये हमारा क्या है, हाई स्पीड इंटरनेट एक्सेस कराता है जो कि हमारे डायल अप से ज्यादा है, स्पीड इसकी काफी अच्छी है। Broadband connection is provided through either cable और टेलीफोन कंपनीज। Broadband Connection आपको या तो कोई टेलीफोन कंपनी प्रोवाइड करेगी या फिर आपको Cable के थ्रू उसका Internet Connection मिलता है। जैसे एयरटेल है हमारा, बीएसएनएल है, जियो है, ये सब आपको क्या करते हैं, broadband इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करती है। आपके घर में भी लगा होगा आजकल एयरटेल broadband, या फिर आप सुनते होंगे जियो broadband हम यूज कर रहे हैं आजकल। तो ये सारी हमारी हमारी कंपनीज हैं जो ये सब सर्विस प्रोवाइड करती है। स्पीड की बात करें इसकी, तो स्पीड इसका लगभग दो सौ छप्पन के बी पर सेकेंड का होता है और उससे लेके आपको एट एम बी पर सेकेंड तक स्पीड ये दे सकता है। मिनिमम दो सौ छप्पन से लेके आठ एम बी पर सेकेंड, ये अभी और ज़्यादा बढ़ गया है लेकिन एट एम बी पी एस होता है, एवरेज लेके चलते हैं हम लोग। Broadband Connection आपका तीन तरह का हो सकता है, Cable के थ्रू हो सकता है, dsl digital subscriber lines के थ्रू हो सकता है और Satellite Connection के थ्रू होता है। अब हम इन तीनों के बारे में जानते हैं कि Cable क्या होता है, dsl क्या होता है और Satellite Connection क्या होता है। Broadband Connection के तीन टाइप में जो पहला टाइप है हमारे पास cable. It is a form of broadband connection in which internet access through cables. इसमें क्या होता है, आप इंटरनेट एक्सेस करते हैं किसके मदद से, cables की मदद से एक्सेस करते हैं। It can provide extremely fast access to the internet. इसमें क्या होता है, आपको इंटरनेट का स्पीड बहुत फास्ट मिलता है। जैसे आपके घर में इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के थ्रू, वायर के थ्रू आपके पास क्या आता है, इंटरनेट आता है, इथरनेट के थ्रू, जो कि आप कहाँ लगाते हैं, राउटर में लगाते हैं और उसके बाद अपने घर में इंटरनेट एक्सेस करते हैं। ऐसे कनेक्शन को हम क्या बोलते हैं, Cable Connection बोलते हैं, जिसमें इंटरनेट की स्पीड आपकी काफ़ी अच्छी होती है और काफ़ी फास्ट होती है। अगला टाइप है हमारे पास DSL, digital subscriber line. It is the form of broadband connection in which provide internet access through telephone line. इसमें क्या होता है, आपको broadband Connection ये भी है और इसमें क्या होता है, आपको इंटरनेट जो मिलता है किसके माध्यम से मिलता है, टेलीफोन लाइन के माध्यम से मिलता है। It is a form of broadband communication that is always on, there is no need to dial a phone number to connect. इसमें क्या होता है, आपका जो इंटरनेट होता है वो ऑलवेज ऑन रहता है। इसमें आपको कोई ज़रूरत नहीं है किसी फ़ोन नंबर को डायल करने की या फिर कोई नंबर डालने की इंटरनेट एक्सेस करने के लिए, हमेशा ऑन रहेगा और कोई ज़रूरत नहीं है कोई भी नंबर डायल करके इसको कनेक्ट करने की। अगला टाइप है हमारे पास satellite connection. The type of connection is provided specially in rural area. ये हमारा क्या होता है, जो हमारे रूरल एरिया है जहां हम Broadband Connection नहीं प्रोवाइड कर सकते, उस एरिया में इंटरनेट एक्सेस करने के लिए जो हम यूज करते हैं वो हमारा क्या है, Satellite Connection है। उसके माध्यम से हम वहां इंटरनेट पहुंचाते हैं और यूज कर सकते हैं। अगला टाइप है हमारे पास wireless connection. Wireless connection does not need telephone lines और cables to connect to the internet. नाम से ही पता चल रहा है, wireless मतलब बिना वायर का। इसमें आपको ना तो cables की जरूरत पड़ती है ना टेलीफोन लाइन की जरूरत पड़ती है इंटरनेट को एक्सेस करने के लिए। Wireless connection use radio frequency band to connect to the internet. ये क्या करता है, wireless है, ये रेडियो फ्रीक्वेंसी का इस्तेमाल करता है इंटरनेट को कनेक्ट करने के लिए और इंटरनेट को एक्सेस करने के लिए। It offer very high speed internet. इसमें भी स्पीड आपका क्या होता है, बहुत ज़्यादा हाई होता है, बहुत फास्ट इंटरनेट स्पीड आपको ये प्रोवाइड करता है। The wireless connection obtain by WiFi और ब्लूटूथ। आप Wireless Connection जो है आपको कैसे एक्सेस कर सकते हैं, वाईफाई की मदद से एक्सेस कर सकते हैं और आप ब्लूटूथ से एक्सेस कर सकते हैं। तो ये हमारे थे Internet Connection के टाइप्स जो आपको मैंने बता दिया। I hope आपको समझ आया होगा। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.